Hello everyone, this is Azhar. इस Video mein maine आपको बताऊंगा एक ऐसे टूल के बारे में जिसका यूज़ करके आप बिना किसी बुलियन नॉलेज के X-Ray search कर सकते हैं। ये टूल का नाम है recruitem और ये जो टूल है ये एक मेबलिन नाम की लेडी ने बनाया है और ये टूल जो है बिल्कुल फ्री है। तो चलिए हम बिना टाइम वेस्ट किए हम चलते हैं हमारी कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ और देखते हैं ये recruitem क्या है। तो सबसे पहले आप गूगल के इस पेज पे आ जाइए और यहाँ पे आप आके टाइप करिए recruitem. तो आप recruitem जैसे ही टाइप करेंगे तो जो ये सबसे पहला पेज जो ओपन हुआ है इसको ओपन करिए और यहाँ पे आप जैसे ही recruitem के पेज पे आएंगे तो आपको यहाँ पे छः ऑप्शंस दिखाएगा, जैसे LinkedIn, Dribbble, GitHub, Xing, Stack Overflow और Twitter. तो ये सब के आप X-ray searches बना सकते हैं, बुलियन सर्चेस बना सकते हैं और सर्च कर सकते हैं बिना किसी नॉलेज के, ठीक है। तो यहाँ पे आप जैसे देख सकते हैं Linkedin का, Linkedin के जो ये ऑप्शंस मांग रहा है, ये सारे ऑप्शंस आप जैसे ही डालेंगे तो वो आपको एक बुलियन सर्च, X-ray search बना के देगा। तो जैसे यहाँ पे मैं डालता हूँ ऑल कंट्रीज में, मैं इंडिया डाल देता हूँ, ठीक है, मुझे इंडिया की सर्च करनी है तो यहाँ मैं डाल रहा हूँ इंडिया। फिर उसके बाद जॉब टाइटल में मैं डाल रहा हूँ सिविल इंजीनियर, मुझे सिविल इंजीनियर्स चाहिए, ठीक है। फिर उसके बाद आप जो है शो सिमिलर जॉब पे भी क्लिक कर सकते हैं, अगर आपको आपने जो जॉब टाइटल डाल रहा है उसके सिमिलर जॉब चाहिए, जैसे सिनोनिम्स चाहिए, तो इस पे क्लिक करेंगे तो उसके सिनोनिम्स भी सर्च होंगे। उसी तरह आप लोकेशन या कीवर्ड भी डाल सकते हैं, जैसे मैं यहाँ डाल देता हूँ मुंबई और मैं डाल देता हूँ टोटल स्टेशन। टोटल स्टेशन एक तरीके से सिविल इंजीनियर का काम होता है, टोटल स्टेशन पे वो काम करते हैं, सर्वे जब करते हैं, तो इसलिए मैं वो यहाँ पे डाल रहा हूँ। फिर उसके बाद कीवर्ड्स टू एक्सक्लूड डाल सकते हैं, मतलब जो कीवर्ड्स आपको उस प्रोफाइल में नहीं चाहिए, Linkedin की जो प्रोफाइल्स ओपन होंगी वो यहाँ पे आप डाल सकते हैं। उसी तरह आप एजुकेशन डाल सकते हैं, जैसे degree, masters degree, doctoral degree, ये तीन चार ऑप-, तीन ऑप्शंस आपके पास हैं, इसमें से आप कुछ सिलेक्ट कर सकते हैं या ऑल कैंडिडेट्स कर सकते हैं। उसी तरह आप अपना करंट एम्प्लॉयर सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे पेपाल, पेपाल का ऑप्शन दिया हुआ है या कोई और करंट एम्प्लॉयर है वो डाल सकते हैं आप यहाँ पे। तो करंट एम्प्लॉयर जब मैच होगा आपके उस कैंडिडेट से तो वो कैंडिडेट की प्रोफाइल आपको शो होगी। उसी तरह आप यहाँ पे जैसे देख सकते हैं हर एक ऑप्शन के पास क्वेश्चन का साइन है, तो इस क्वेश्चन पे आप क्लिक करेंगे तो उस सर्च की, उस वो जो बॉक्स है उसकी डिटेल आपको समझ में आएंगी, जैसे यहाँ the country you need for this candidate या the job title of candidate you are searching. तो ये पूरी डिटेल्स आप पढ़ सकते हैं अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया तो। फिर ये सारी डिटेल्स डालने के बाद जो जो डिटेल्स आपको डालनी है आप find the right people on LinkedIn पे क्लिक कर सकते हैं। फिर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये ऑटोमेटिकली एक सर्च स्ट्रिंग बना देगा गूगल के लिए, Google X-ray search के लिए। तो ये सर्च स्ट्रिंग में आप देख सकते हैं जैसे उसने खुद एडवांस सर्च ऑपरेटर्स डाल दिए हैं, एंड डाल दिया है, माइनस का साइन डाल दिया है, इन यू आर एल का डाल दिया है, साइट का डाल दिया है। तो ये सारे सारी चीज़ें ऑटोमेटिकली आ गई हैं और आपकी X-ray search एक तरीके से तैयार कर दी है सॉफ्टवेयर ने। फिर उसके बाद इस स्ट्रिंग के साथ आप तीन चीज़ें कर सकते हैं, जैसे इस यूआरएल का कॉपी कर सकते हैं, कॉपी करके आपको कहीं पेस्ट करना है वो भी कर सकते हैं। उसी तरह आप जो है आप अपनी सर्च को सेव कर सकते हैं अगर आपको ये सर्च को सेव करना है तो। सेव का मैं अभी आपको बताता हूँ। और आप जो है इसी ये जो आपकी सर्च हुई है इसको ओपन इन गूगल कर सकते हैं। आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे आपकी ये सर्च जो है डायरेक्टली ओपन हो जाएगी। तो मोस्ट ऑफ द टाइम मैं यही ऑप्शन का चूज करता हूँ। तो यहाँ पे आप जैसे देख सकते हैं आपकी ये सर्च ओपन हो गई है। तो आप यहाँ पे देखेंगे तो ये कैंडिडेट है, तो इसने टोटल स्टेशन किया है, सिविल इंजीनियर है, मुंबई से है। ये सेम कैंडिडेट सिविल इंजीनियर है, मुंबई से है, टोटल स्टेशन है। तो ये बहुत सारे कैंडिडेट्स हमारे सामने आ गए हैं। तो ये कैंडिडेट की प्रोफाइल आप ओपन करके आपको जिस तरीके से उनके साथ एक्ट करना है उस तरीके से एक्ट कर सकते हैं। उसी तरह ये जो सेव सर्च का ऑप्शन है इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे आपकी सर्च सेव हो जाएगी। तो ये मैंने सेव कर लिया सर्च, तो यहाँ पे ये शो हो रही है, ठीक है। तो जब भी मैं इस पे आऊँगा और ये सर्च को मैं डायरेक्टली क्लिक करके ओपन कर सकता हूँ। तो ये LinkedIn का हो गया सर्च। फिर उसके बाद मैं आपको Twitter का बताता हूँ। Twitter पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास तीन ऑप्शंस हैं। आप इसमें सिटी या कंट्री डाल सकते हैं, स्किल्स डाल सकते हैं और स्किल्स टू एक्सक्लूड, अगर कोई स्किल आपको एक्सक्लूड करनी है वो डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सिटी में डाल देता हूँ मुंबई, और यहाँ पे मैं इंक्लूड में डाल देता हूँ इलस्ट्रेटर, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा find the right people on Twitter, तो ये Twitter का एक स्ट्रिंग हमें बना के दिखा देगा। तो ये आप देख सकते हैं Twitter का स्ट्रिंग है। आपके कैंडिडेट्स जो हैं आप Twitter से सर्च कर सकते हैं। तो वही तीन ऑप्शन हैं, तो मैं ओपन इन गूगल करता हूँ।
तो ये जैसी मैंने ओपन किया गूगल पे, तो यहाँ पे आप देखिए कि बहुत सारे कैंडिडेट्स के प्रोफाइल ओपन हुए हैं। ये कैंडिडेट हैं Twitter पे, मेधा श्रीवास्तवा, इन्होंने ये मुंबई में है, इलस्ट्रेटर हैं। उसी तरह ये कैंडिडेट हैं इलस्ट्रेटर मुंबई, ये कैंडिडेट इलस्ट्रेटर मुंबई। तो आप देख सकते हैं काफ़ी प्रोफाइल्स ओपन हो गए हैं इलस्ट्रेटर के Twitter से। तो आप अकॉर्डिंगली एक्ट कर सकते हैं। फिर उसके बाद हमारे पास और भी ऑप्शन है, आप dribble पे कर सकते हैं सर्चेस। dribble पे भी सेम सर्च होती है। हमारे पास यहाँ पे दो ऑप्शन हैं, हर एक के अलग अलग ऑप्शंस होंगे। तो उस हिसाब से आपको अगर dribble पे आपको mostly graphic designer, front end developers वो सब मिलते हैं, इलस्ट्रेटर ये सब। और फिर उसके बाद github है। github पे मोस्टली आपको software developers, JavaScript type, Java, C plus plus, software engineers ये सब मिलते हैं। उसी तरह Xing है। Xing जो है एक तरीके से LinkedIn का कॉम्पिटिटर है, लेकिन Xing का लेवल LinkedIn से बहुत कम है। तो अगर आपको Xing पे सर्च करना है तो यहाँ पे आप वो चीज़ें डाल सकते हैं और सर्च कर सकते हैं, तो आपको बूलियन का स्ट्रिंग मिल जाएगा Xing का। उसी तरह Stack Overflow है, अगर आपको डेवलपर सर्च करने हैं तो Stack Flow पे कर सकते हैं। तो होप आपको recruitem से X-ray search कैसे होती है वो समझ में आया हो। इसमें कैसा होगा, जब आप सर्च कर रहे होंगे, कुछ बार ऐसा होता है जब आप सर्च कर रहे होंगे तो बूलियन स्ट्रिंग प्रॉपर नहीं बन पाते हैं और आपकी सर्चेस गलत हो सकती हैं या सर्चेस नहीं आ सकती हैं। तो क्या करना है आपको, आपको फिर से जाना है, आपकी सर्च को चेंज करना है और फिर से सर्च करना है। बहुत बार ऐसा भी होता है प्रोफाइल्स भी अवेलेबल नहीं होती हैं। तो कैसा है, ये टूल तो फ्री है तो आप बार बार सर्च करते रहिए। अगर आपको कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट करके भी पूछ सकते हैं और आप मुझे LinkedIn पे ऐड करके भी पूछ सकते हैं। See you in next video.